अब है टाइप्स ऑफ कीज, कौन कौन से तरह के कीज हैं, किसमें, किसमें, कीबोर्ड में। ओके, ज्यादातर क्वर्टी कीबोर्ड हम लेंगे क्योंकि वो मोस्ट कॉमन है। तो कौन कौन सी कीज हैं? एक है टाइपिंग कीज, उनको बोलते हैं अल्फा न्यूमेरिक कीज भी। Typing keys, alpha numeric keys, और इसमें अल्फाबेट कीज भी है और नंबर कीज भी है। देखो इनको बोला जाता है alpha numeric keys. Alpha numeric keys ये सारे हैं, ये वाले हैं नंबर कीज और ये वाले हैं अल्फाबेट कीज। अब दोनों को, दोनों को बोलते हैं अल्फा न्यूमेरिक या टाइपिंग कीज भी, अक्सर टाइपिंग में इस्तेमाल होते हैं और ज्यादातर अल्फाबेट ही इस्तेमाल होते हैं, टाइपिंग कीज भी। ओके, यहां तक समझ आया। अब, अब, अब ये जो अल्फा न्यूमेरिक की है, कभी-कभी ये चीजें भी इसमें के अंदर डाली जाती हैं, पंक्चुएशंस भी इसके अंदर डाली जाती हैं, जैसे कि comma, note of interrogation, colon, slash, semicolon, ये भी इसके कभी-कभी बोला जाता है कि ये अलग है। मकसद की बात इतनी याद रखो आप कि ये जो अल्फा न्यूमेरिक कीज है इसमें अल्फाबेट भी है, नंबर्स भी है, पंक्चुएशंस भी है, यहां पे राइट में पंक्चुएशंस भी है, ठीक है। और, और, और नंबर के ऊपर सिंबल्स भी है, नंबर के ऊपर सिंबल्स भी है, डॉलर, परसेंटेज एंड नंबर के ऊपर सिंबल्स भी है। ये भी याद रखना, ये मैंने लिखा हुआ भी होगा। हाँ, typing keys, alpha numeric keys, alphabet keys भी है, नंबर कीज भी है, ट्वेंटी ए टू जेड है और zero to nine number keys है, दस और ये ट्वेंटी सिक्स है। पंक्चुएशंस भी इसके राइट में होते हैं और सिंबल्स भी नंबर कीज के ऊपर है, नंबर कीज के, नंबर कीज के ऊपर सिंबल्स भी होते हैं, पंक्चुएशन की अलग से थोड़े राइट में भी होते हैं। कभी-कभी बुक्स में पंक्चुएशन की अलग भी दिया जाता है कि न्यूमेरिक की से अंदर नहीं, मतलब न्यूमेरिक कीज में नहीं है, लेकिन ज्यादातर आप बोल सकते हो अल्फा न्यूमेरिक कीज में पंक्चुएशन कीज भी है, सिंबल्स भी आते हैं नंबर्स के ऊपर और अल्फाबेट्स भी आते हैं। यहां तक क्लियर हो गया। अब फंक्शन कीज, फंक्शन कीज जो है वो एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक होती हैं। फंक्शन कीज प्रोग्राम्स के लिए ज्यादा इस्तेमाल होते हैं, इसलिए इनको बोलते हैं प्रोग्रामेबल कीज भी। इनका, इनको प्रोग्राम किया जाता है, ठीक है, प्रोग्रामेबल कीज भी। अब फंक्शन कीज कहां पे सर? फंक्शन कीज एक से बारह, यहां तक एक से बारह प्रोग्रामेबल कीज, ठीक है, फंक्शन की, प्रोग्रामेबल की, यहां तक समझ आया? ओके ओके अच्छा। अब उसके बाद है नेविगेशन की। नेविगेशन की जो है उनको बोला जाता है कर्सर कंट्रोल की भी या एरो की भी। एक्चुअली नेविगेशन और कर्सर कंट्रोल की के अंडर ही एरो की आते हैं, एरो की यही चार होती हैं अक्सर, ठीक है।
ये जो नेविगेशन की है, कर्सर कंट्रोल की है, एरो की है, ये क्या है? ये कर्सर को ऊपर नीचे राइट लेफ्ट कर सकते हैं। ये जो एरो होता है ना कर्सर पॉइंटर, उसको पहले ला सकते हैं पेज पे, पेज पे डाउन ला सकते हैं, लाइन के एंड पे ला सकते हैं, लाइन के पहले ला सकते हैं जब आप कुछ टाइप करते हो। तो नेविगेशन की कौन कौन सी है? Page up, page down, home, end और arrow keys. Page up, page down, home, end, arrow keys. ये है एरो कीज चार, ठीक है ना। ये है पेज अप, ये है पेज डाउन, ये है होम, ये है हैंड, एंड, एंड, एंड। इन सबको बोला जाता है। देखो यहां पे भी होगा पेज अप, यहां पे, यहां पे page up, page down, home, end, arrow key. यहां पे अलग नंबर दिए गए हैं, ठीक है, अलग उस वाले कीबोर्ड में नहीं दिए गए हैं, किसी में दिए जाते हैं किसी में नहीं। अलग क्यों देते हैं? ताकि टाइपिंग फास्ट हो। यहां पे उतना जबरदस्त टाइपिंग नहीं होता जितना यहां पे, ठीक है। यहां पे नंबर लॉक भी है, इस नंबर लॉक की वजह से ये ऑन ऑफ हो जाता है। बताऊंगा मैं, टेंशन क्यों ले रहे हो आप, टेंशन क्यों ले रहे हो आप। अच्छा अच्छा सर, जो आपने ये कीज दिखाए हमें, नेविगेशन कीज, पेज अप क्या करता है? पेज को अप, पेज डाउन, आप इसकी वजह से पेज नीचे आ सकते हो पेज में। होम एंड एरो कीज क्या कर सकते हैं? एरो कीज ऐसे इन्वर्टेड टी में, टी बनाया गया ना, ऐसे टी है ना, ऐसे टी है ना, इन्वर्टेड टी की शक्ल होती है। एरो कीज से ऐसे कर सकते हैं आप, arrow right left up down. End क्या होता है? जब आप कुछ टाइप करते हो डॉक्यूमेंट में, आप एंड ऑफ लाइन जाना चाहते हो या डॉक्यूमेंट के एंड पे जाना चाहते हो तो एंड इस्तेमाल होगा। आप लाइन के बिगिनिंग आना चाहते हो या डॉक्यूमेंट के बिगिनिंग आना चाहते हो तो होम इस्तेमाल होगा, ठीक है। पहले आप एंड दबाओगे तो एंड लाइन के एंड पे आप चले जाओगे। ये लाइन है, लाइन के एंड पे लाइन है, बिगिनिंग लाइन के होम पे, होम दबाओगे तो लाइन के बिगिनिंग पे आ जाओगे। अच्छा, डॉक्यूमेंट की अगर डॉक्यूमेंट है, डॉक्यूमेंट है, डॉक्यूमेंट के बिगिनिंग पे भी, के, पे भी आप होम से आ सकते हो, और ये डॉक्यूमेंट के लास्ट पे एंड पे भी आप आ सकते हो एंड लाइन से, ठीक है। अच्छा, यहां तक तो ठीक है। अब पढ़ेंगे हम टॉगल कीज। ये टॉगल की क्या होती है? टॉगल की अपना स्टेट चेंज करती है। फंक्शंस जो कंप्यूटर के कीज की हैं उनके चेंज होता है टॉगल की से। टॉगल की दबाते ही कंप्यूटर के जो कीज हैं उनमें चेंज आती हैं, शिफ्ट हो जाते हैं वो। कैसे? कैप्स लॉक दबाते ही कैपिटल लेटर से स्मॉल लेटर, स्मॉल लेटर से कैपिटल लेटर अगर फिर से दबाओगे, नंबर, नंबर लॉक दबाते ही आप नंबर्स को लॉक कर सकते हो, फिर आप नंबर टाइप कर सकते हो या नहीं टाइप कर सकते हो, ऑन ऑफ कर सकते हो आप, ठीक है ना। टॉगल की से ऑन ऑफ कर सकते हो आप, ऑन किया तो चला सकते हो, ऑफ किया तो दूसरी तरह से चला सकते हो। स्क्रॉल की सॉरी <clears throat> स्क्रॉल लॉक से आप स्क्रीन को लॉक कर सकते हो। स्क्रॉल स्क्रीन नहीं होगा अगर आपने स्क्रॉल लॉक को ऑन किया। ऑफ भी कर सकते हो, ऑन भी कर सकते हो। इंसर्ट की की वजह से जब आप इंसर्ट करोगे उसके बाद आप एंटर कर सकते हो, डॉक्यूमेंट में लिख सकते हो, ठीक है। अच्छा, अब मॉडिफायर कीज, ये हमें पढ़नी है और भी आगे भी बहुत सारी चीज है, जहां जैसे कि जहां जैसे कि मॉडिफायर की, अरे ये तो हमें आगे पढ़ना पड़ेगा सॉफ्टवेयर में कैसे काम करते हैं, कंट्रोल ऑल्ट शिफ्ट बाकी चीजें पढ़ना है, पढ़ना है, पढ़ना है। फिलहाल आप वाकिफ हो जाइए इन चीजों से। Caps lock, number lock, scroll lock, insert key, इनको देखते हैं, इनको देखते हैं। अच्छा यहां पे कैप्स लॉक कहाँ है? कैप्स लॉक ये है, ठीक है। उसके बाद alt, sorry sorry caps lock, number lock, scroll lock और इंसर्ट था, है ना। कैप्स लॉक ये है, नंबर लॉक तो इसमें दिया नहीं गया शायद, नंबर लॉक कहाँ है? नहीं दिया गया है। अरे नंबर लॉक ही नहीं दिया गया है, कमाल है। चलो नंबर लॉक तो इसमें कंफर्म होगा क्योंकि यहाँ पे नंबर्स है ना। नंबर लॉक ये है, कैप्स लॉक ये है, उसके बाद क्या था, स्क्रॉल लॉक, स्क्रॉल लॉक ये है, ठीक है ना, यहाँ पे। उसके बाद इंसर्ट था, इंसर्ट ये है, I N S, ठीक है ना, आया समझ। ये number lock, insert, scroll lock और कैप्स लॉक, इन चार कीज को दबाते ही फंक्शंस चेंज होते आते हैं, स्टेट चेंज हो जाता है कीज का। उसके बाद है मॉडिफायर कीज। क्या होते हैं मॉडिफायर कीज? इनको बोला जाता है कॉम्बिनेशनल कीज भी। क्या होता है ये मॉडिफायर की? ये खुद से कुछ काम तो नहीं करते। आप मॉडिफायर की दबाओगे ना तो कुछ नहीं होगा, स्क्रीन पे कुछ नहीं चढ़ेगा। एलोन ये कोई एक्शन नहीं कर सकते, कोई काम नहीं करते, लेकिन बाकी कीज के साथ कॉम्बिनेशन के साथ ये एक्शन परफॉर्म करते हैं, काम करते हैं। कंट्रोल आल्ट शिफ्ट और फंक्शन की खुद से तो ये काम नहीं करते, लेकिन इनको अगर आप बाकी कीज के साथ दबाओगे, कॉम्बिनेशन करोगे तो ये काम करेंगे, ठीक है। कंट्रोल आल्ट शिफ्ट और फंक्शन कीज कहां कहां पे है बताइए। कंट्रोल की, आल्ट की, शिफ्ट की और ये है फंक्शन की। शिफ्ट की, कंट्रोल की, आल्ट की, ये है फंक्शन कीज। इन सबको बोला जाता है कॉम्बिनेशनल कीज या मॉडिफायर कीज। खुद से तो काम नहीं करते, किसी दूसरे के साथ मिला के कॉम्बिनेशन करके काम करेंगे ये। ओके, क्या, क्या काम करते हैं सर, कैसे काम करते हैं? अरे अभी तक आपने कुछ पढ़ा नहीं, ये तो बेसिक है, बेसिक है, अभी तो बहुत लंबा है, कीबोर्ड में नहीं पढ़ना है, लेकिन, लेकिन आगे हमको ये पढ़ना है, टेंशन मत लीजिए। उसके बाद है number keys. Number keys right hand side आप कीबोर्ड होता है, ये वाले कीबोर्ड में नहीं है लेकिन ये वाले कीबोर्ड में है ना, ये नंबर कीज है, तभी तो इसमें नंबर लॉक भी है। अच्छा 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 अच्छा। उसके बाद है टैब की। अब जो ये टैब की, ये क्या है, ये कर्सर को मूव करता है, प्रीसेट पॉइंट पे भी डाल सकता है। टैब की कहां पे है भाई? देखो टैब की जो है ये कर्सर, अगर मान लो ये है टैब की, ये लिखा है एरो, ऐसे ऐसे भी एरो होता है, कभी कभी लिखा हुआ, कभी नहीं लिखा होता है किसी कंप्यूटर में। अगर आप लिख रहे हो टैब अगर आपके सामने कर्सर आपने यहां रखा तो टैब आपने दबाया, आप लिख रहे थे ना, तो ऑटोमेटिकली यहां पे आप आ जाओगे। तो आप टैब की से यहां फिर से आप दबाओगे तो जितने जितने आपने बीच में छोड़े होंगे चार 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 चीज, चार पॉइंट्स या चार, मतलब आपने छोड़े होंगे चार अल्फाबेट्स की जगह, फॉर एग्जांपल ये है, आप लिख रहे हो कुछ, आप लिख रहे हो, यहां तक आपने लिखा, आपने फिर कर्सर को यहां रखा, जब आपने कर्सर को यहां रखा, टैब दबाया तो आप यहां से लिख सकते हो। ये गैप आप छोड़ सकते हो। अगर आपने चार प्लेसेस छोड़े तो फिर से दबाया तो फिर से आप चार प्लेसेस छोड़ सकते हो उससे। मतलब कि मतलब कि ये टैब की से आप कर्सर को मूव कर सकते हो। प्रीसेट पॉइंट आप सेट करो कर्सर को, वहां से आप लिख सकते हो। टेंशन क्यों ले रहे हो आप, आप कहीं से भी लिख सकते हो। एस्केप की, जब आप कोई काम करते हो, ऑपरेशन करते हो, तो आप एस्केप की दबा के एग्जिट कर सकते हो। फिर मैं आपको दिखाऊंगा एस्केप की, टैब दबाया ना, एस्केप की दिखाऊंगा, टेंशन मत लीजिए, पहले इसको खत्म करेंगे, वैसे टाइम लगेगा ज्यादा। प्रिंट स्क्रीन की, अगर आप जो आपका साम, आपके सामने स्क्रीन है उसको अगर आप स्क्रीनशॉट उठा, उठाना चाहते हो, जैसे आप मोबाइल में उठाते हो, कैप्चर करना चाहते हो, करंट स्क्रीन का फोटो उठाना चाहते हो, तो प्रिंट स्क्रीन से हो सकता है। स्पेस बार की, ये लॉन्गेस्ट की होती है और इससे आप स्पेस डाल सकते हो। एंटर की, इससे आप ओके कर सकते हो, या कर्सर को आप नेक्स्ट लाइन पे मूव कर सकते हो ताकि आप बिगिन करो नई एंट्री, नया कुछ आप लिखो। जब आप एंटर दबा सकते हो तो कर्सर नीचे आ जाता है, आप नया कुछ लिख सकते हो। एंटर की से आप ओके भी कर सकते हो, ठीक है ना। अच्छा, इसको ओके की भी बोलते हैं। बैक स्पेस की से आप अगर टाइपिंग कर रहे हो तो वापस बैक स्पेस आ सकते हो, इरेज कर सकते हो ये टाइपिंग वाला, ठीक है, इरेज कर सकते हो आपकी टाइपिंग, थोड़ा सा बैक आ सकते हो आप। डिलीट की से आप इरेज कर सकते हो, ये जो आपने बैक की से क्या ऐसे आप कर सकते हो, कैरेक्टर जो आप लिख रहे हो वो आप इरेज तो करोगे, लेकिन डिलीट की से आप बाकी चीजें भी डिलीट कर सकते हो, कोई चीज भी, जो भी चीज है, सिर्फ टाइपिंग नहीं, सिर्फ कैरेक्टर्स नहीं, मेमोरी में कोई भी चीज आप डिलीट कर सकते हो, कोई भी मूवी, इंफॉर्मेशन, कोई भी, कोई भी इंफॉर्मेशन हो डिलीट कर सकते हो आप, ऑडियो, वीडियो, फाइल, कोई भी। विंडोज की, ये विंडो की दबाते ही आप ओपन हो सकते हो, स्टार्ट मेन्यू ओपन होता है, स्टार्ट मेन्यू आपका ओपन होता है। चलिए ये कीज देखते हैं, कौन कौन सी टैब तो देख ली थी, escape, print, space bar, enter, ये देख लेते हैं। चलो एस्केप देखो, एस्केप की है ये, एस्केप, स्पेस बार सबसे सबसे बड़ा, ये एंटर है, ये बैक स्पेस की है, ठीक है ना, ये एंटर की है, ये बैक स्पेस की है, और क्या था, एंटर भी, बैक स्पेस भी, स्पेस भी हुआ। अच्छा, प्रिंट स्क्रीन, डिलीट और विंडोज, प्रिंट स्क्रीन, ये है भाई विंडोज यहाँ पे नीचे, क्या हुआ इस, ये क्यों नहीं काम कर रहा, अरे यार हाँ विंडोज, ठीक है। उसके बाद प्रिंट स्क्रीन, और भी था कोई, और क्या था, और क्या था, और क्या था, और क्या था भाई, डिलीट की, हाँ डिलीट, डिलीट तो आसान है, डिलीट आप ढूंढ सकते हो आराम से, ये है डिलीट, ओके। सारी चीजें देखो देखो देखो, इसको सबको देखो। एस्केप की, ये फंक्शन कीज है, ये नंबर, ये टैब, टैब की है, कैप्स लॉक की है, शिफ्ट की, कंट्रोल की, फंक्शन की है, ये, ये, ये विंडो की है, ये, ये आल्ट, अच्छा आल्ट हमने पढ़ा, हाँ आल्ट मैंने बोला आपको, हाँ मैंने बोला था ना चेंज हो सकता है, मॉडिफायर कीज, कॉम्बिनेशन कीज होते हैं, स्पेस बार इसको बोलते हैं सिंबल, ये तो सिंबल, सिंबल कीज इसने गलत लिखा है, सिंबल कीज ये नहीं है, सिंबल तो ये है ऊपर, ये तो पंक्चुएशन है, ठीक है। अच्छा कंट्रोल, ये सारी चीजें हमने पढ़ ली, ये एरो की है तो हमने पढ़ लिया भाई, सब कुछ पढ़ लिया, इसमें मत कुछ रह गया भाई। अच्छा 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 अच्छा, ये प्रिंट स्क्रीन, डिलीट, इंसर्ट की, अच्छा ये ब्रेक की, इसको बोलते हैं पाज भी भाई, ब्रेक या पाज आप कुछ कर रहे हो तो आप ब्रेक दे सकते हो, पाज कर सकते हो, आप कुछ देख रहे हो तो पाज कर सकते हो आप, ठीक है। होम की, पेज अप, पेज, अरे ये सब हमने पढ़ लिया, ये सब हमने पढ़ लिया, कुछ नहीं रहा इसमें, आप इस पे भी देख लो, सब हमने पढ़ लिया, मेरे हिसाब से कुछ नहीं रहा। अब ये तो था कीबोर्ड, कीबोर्ड की कुछ कीज के बारे में हमें आगे भी पढ़ना है जब हम सॉफ्टवेयर पढ़ेंगे, ठीक है, कैसे काम करते हैं आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, हम कॉम्बिनेशनल कीज या मॉडिफायर कीज वहां पे अच्छी तरह पढ़ेंगे। अब है पॉइंटिंग डिवाइस, ये जो पॉइंटिंग devices हैं वो कौन-कौन से हैं ये आप देख लीजिए। Mouse, track ball, joystick, light pen, touch screen, stylus, touch pad, digitizer, interactive white board, eye tracker. Okay, यहां तक ठीक है। अब कीबोर्ड हम पढ़ेंगे, सॉरी सॉरी माउस हम पढ़ेंगे। सबसे पहले माउस को किसने इन्वेंट किया? क्रिस्टोफर लैथम शोल्स ने? नहीं नहीं, वो कीबोर्ड है। डोगलस एंजल बार्ट ने। ओके, माउस जो है वो कैसा होता है, पहले कैसा होता है देख लेते हैं। ये है माउस आपके सामने, ये माउस, ये माउस है आपके सामने, ठीक है, ऐसा होता है माउस। अब माउस तो पता होगा आपको सबको कैसा होता है, लेकिन ये क्या करता है देखो, ये कर्सर जो आपके स्क्रीन पे होता है या जिसको बोलते हैं पॉइंटर, उसकी ये पोजीशन ऊपर नीचे कर सकता है माउस, ये ड्रैगिंग कर सकता है, ये सिलेक्ट कर सकता है, और भी इसके बहुत सारे काम हैं, हम देखेंगे नीचे इसके काम। लेकिन माउस को डोगलस एंजल बार्ट ने इन्वेंट किया। माउस ग्राफिकल यूजर इंटरफेस में काम करता है। जीयूआई और कमांड लाइन इंटरफेस क्या होता है या कैरेक्टर यूजर इंटरफेस क्या होता है वो हमें आगे देखना है। लेकिन जीयूआई इंटरफेस फिलहाल इतना देखो, आप माउस से डायरेक्टली अपनी स्क्रीन पे एंटर कर सकते हो, आप माउस पे डायरेक्टली अपनी स्क्रीन पे सिलेक्ट कर सकते हो, आप माउस से अपने स्क्रीन पे डायरेक्टली ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो, अपनी स्क्रीन के साथ, साथ आप डायरेक्टली काम कर रहे हो, उसको बोलते हैं ग्राफिकल यूजर इंटरफेस।
ग्राफिक्स या इमेजेस आप यूज कर सकते हो, आप देख के डायरेक्टली एंटर कुछ भी कर सकते हो। पहले पहले कैरेक्टर यूजर इंटरफेस में पता है क्या होता है, अगर आपको प्रिंट कुछ करना होता है तो आपको टाइप करना पड़ता है P R I N T. आपको एडिट कुछ करना पड़ता था ना तो आपको टाइप करना पड़ता था कीबोर्ड में ई डी आई टी। वैसा तो माउस नहीं काम करता, वो तो टाइप करता ही नहीं, इसलिए वो तो डायरेक्ट काम करता स्क्रीन पे। ग्राफिकल यूजर इंटरफेस उसी को बोलते हैं, स्क्रीन पे डायरेक्ट काम करना, डायरेक्ट काम करना स्क्रीन पे। अच्छी तरह हम देखेंगे सी यू आई और जी यू आई में डिफरेंस। माउस तीन तरह के होते हैं, mechanical, optical, wireless. Mechanical voice mouse कैसा होता है यहां पे आप देख लो, यहां इस साइड से मैकेनिकल है और इस साइड से आपका मैकेनिकल है और इस साइड से आपका कौन कौन से थे यार, मैकेनिकल, ऑप्टिकल और वायरलेस माउस, ठीक है। अच्छा बहुत थक गया भाई। मैकेनिकल ये है, हाँ ये है ऑप्टिकल। मैकेनिकल में यहां पे एक बॉल होती है नीचे, ये नीचे की तरफ होता है, और, और, और ऑप्टिकल में यहां पे नीचे की तरफ एक लेड होता है, एलईडी ऑप्टिकल है ये, ठीक है, लेड होता है। देखेंगे हम, देखो भाई मैकेनिकल में रबर बाल होती है ज्यादातर, उसको बाल माउस भी बोलते हैं। ऑप्टिकल में लेड सेंसर होता है नीचे की तरफ, ठीक है। और वायरलेस ये दो के से अलग है, उसमें वायर नहीं होती, ज्यादातर वो ऑप्टिकल माउस की तरह ही होता है, लेकिन वायरलेस में वायर नहीं होती। वो फिर कैसे सिग्नल्स भेजता है, रेडियो वेव्स की वजह से वो सिग्नल्स भेजता है, उसको कॉर्डलेस माउस भी बोलते हैं। एक्शंस ऑफ माउस, माउस क्या एक्शंस करता है? देखो माउस पे आपको पता है तीन चीजें होती है अक्सर ऊपर ऊपर, एक है राइट वाला बटन, एक है लेफ्ट वाला बटन और एक है स्क्रॉल वाला व्हील। ये अक्सर होते हैं ऊपर ऊपर की तरफ बात कर रहा हूं मैं अभी। ओके, एक्शंस कैसे होते हैं माउस के? राइट क्लिक दबाते ही आप डिस्प्ले कर सकते हो लिस्ट ऑफ कमांड्स। सबसे पहले आप जब माउस, माउस का, माउस का, माउस की वजह से आप जो ये एरो है, कर्सर है, पॉइंटर है, उसको आप किसी फाइल के ऊपर लेके पॉइंट कर सकते हो, उसको बोलते हैं पॉइंट करना। माउस को pointer over at item, item के ऊपर माउस को पॉइंटर, माउस का पॉइंटर ले जाना। लेकिन जब आपने ये किया उसके बाद आप राइट क्लिक अगर करोगे माउस का तो डिस्प्ले हो जाएंगे लिस्ट ऑफ कमांड्स, जो भी चीजें हैं उसके अंदर वो डिस्प्ले हो जाएंगी। अगर लेफ्ट क्लिक करोगे तो आप उसको सिलेक्ट, आप डिस्प्ले नहीं करोगे, आप उस फाइल को सिलेक्ट करोगे। अच्छा, व्हील स्क्रॉलिंग से क्या होता है, आप पेज और डाउन पेज ले सकते हो, आप ड्रैग एंड ड्रॉप कैसे कर सकते हो, अक्सर ये लेफ्ट से ही किया जाता है ज्यादातर। ड्रैग एंड ड्रॉप कैसे कर सकते हो, आप मूव कर सकते हो एक आइटम को ऑन स्क्रीन। कैसे? लेफ्ट दबा के आपने लेफ्ट दबाया और इसको आप मूव कर सकते हो ऑन द स्क्रीन, ठीक है। अच्छा, लेफ्ट को अगर आपने डबल क्लिक दबाया तो आप फाइल को ओपन कर सकते हो।
आपने अगर लेफ्ट तीन बार दबाया तो ज्यादातर वो पैराग्राफ लिखने में इस्तेमाल होता है या, या पैराग्राफ में इस्तेमाल होता है। अगर आपने तीन बार क्लिक किया, आप पूरा एंटायर पैरा उससे सिलेक्ट कर सकते हो। लेफ्ट को आपने डबल दबाया, फाइल कर सकते हो ओपन को। लेफ्ट को आपने तीन बार एट अ टाइम दबाया जल्दी जल्दी, तो आप सिलेक्ट कर सकते हो एंटायर पैरा। और पॉइंट भी ये मैंने आपको बताया, ये मैकेनिकल है और ये ऑप्टिकल है। मैकेनिकल में नीचे होती है बॉल, ऑप्टिकल में नीचे लेड होता है, और ये ऊपर तीन बटन अक्सर होते हैं, लेफ्ट स्क्रॉल राइट बटन। आजकल आए हैं माउस, उनमें साइड बटन्स भी होते हैं और बहुत तरह के माउस होते हैं, और जो कीबोर्ड है वो भी अलग-अलग तरह के होते हैं। आपके सामने शायद कीबोर्ड जो होगा वो शायद अलग तरह, अलग तरह का होगा। सॉफ्ट कभी-कभी कीज भी थोड़ा सा अलग-अलग फंक्शन कर लेती है अगर आप उनको कॉम्बिनेशन करते हो बाकी कीज के साथ। कभी-कभी कीज में भी डिफरेंसेस होते हैं क्योंकि अलग-अलग तरह के कीबोर्ड्स भी हो सकते हैं, ठीक है, ओके। ये तो नॉर्मल जो मैंने आपको बेसिक चीजें बताई जो आपको कंफर्म याद रखनी है कीबोर्ड के बारे में और माउस के बारे में, वो मैंने आज आपको इस लेक्चर में बताया। अब आपको हम पढ़ाएंगे कल के लेक्चर में बाकी सारे के सारे इनपुट DEVICES। क्यों? क्योंकि बाकी सारे इनपुट DEVICES इतना टाइम नहीं लेंगे जितना कीबोर्ड। कोशिश करेंगे हम कल सारे इनपुट DEVICES खत्म करने की, ठीक है। ये था आज का लेक्चर, ओके। और हाँ, और हाँ, और हाँ, और हाँ, और हाँ, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर बोला था ना, ये आर से क्या होता है? रिकॉग्निशन, ठीक है, ओके। इससे अगर कोई सवाल होगा तो नीचे कमेंट करो, मैं उसका आंसर नेक्स्ट लेक्चर के एंड पे दे दूंगा। Okay, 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 okay.